वेलकम फ्रेंट्स आइए देखते हैं कि किस प्रकार से हम एकई टेबल में दो प्राइमरी की बना सकते हैं जी यहां पर देख सकते हैं आप यह मैं आपको दिखाता हूं डिजाइन वीव में लेकर यहां से पहले इसको रिमूब करना होगा यह जो हमने लिख दिया है यह दो बार आ गया है अभी इसको रिमूब कर दिया है यहां सेवन कर देता हूं तो अभी यह हो जाएगा अभी यह देखिए यहां पर यह देख सकते हैं यह प्राइमरी की बन है और यह प्राइमरी की पहला फिल्ड बनाए student का roll number तो यह primary key हो सकते है ठीक है primary key duplicate value नहीं लेगा यानि कि जो आपने column create किया है उस column में आप duplicate value नहीं रख सकते हैं यही primary key का काम है ठीक है तो अभी यहाँ पर student का roll number है तो यह तो auto number है यह तो खुद से generate होता जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं registration number है यह भी खुद से generate होगा ठीक है यानि कि auto number और roll number सेम हो सकते हैं लेकिन जो field है registration number का अगर आपने किसी का registration number 1 दे दिया तो आप दूसरे व्यक्ति का registration number 1 नहीं दे सकते हैं यह तरीका है ठीक है तो आईए इसको देखते हैं यहाँ से okay करता हूँ यहाँ पहले से मैंने बना के रखा हुआ है अब देखिए यहाँ पर roll number 2 दिया 3 दिया 4 दिया इसमें कोई भी duplicate value नहीं include है ठीक है एक बरोर आपको इसको design view में लेकि मैं देखाता हूँ यह देखिए यहाँ पर देख सकते हैं यह जो student का roll number है वो auto number data type है यहाँ पर indexes में देखिए यह लिखा हूआ है yes no duplicates यानि कि duplicate value यह नहीं लेगा इसी तरह से registration number पर आते हैं तो यहाँ पर भी indexes में लिखा हूआ है yes no duplicate तो यह no duplicate होना चाहिए आपके में यहाँ पर आपको drop down एक मिलेगा जहां से आप no yes duplicate value या yes no duplicate यह सब select कर सकते हैं तो आपको यहाँ no duplicates ही रखना है क्योंकि primary की का तो कामी यही होता है कि duplicate value enter ना करने दे ठीक है अब चलिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ roll number अब यह तो auto number generate होगा यहाँ पर मैं क्या करता हूँ रितेश यह नाम लिखा मैंने स्टुडेंट का और अब next column में आते हैं और इन्होंने admission लिया है ओ लेवल में ओ लेवल ओके अब यह ओ लेवल का जो course है इसकी अवधी होती है एक साल ठीक है एक वर्स मैं लिखता हूँ यहाँ पर ठीक है और यह जो registration number है आगर मैं यहाँ पर 7 लिख देता हूँ तो यहाँ पर हिंदी में मैंने लिख दिया है कोई बात नहीं यहाँ पर 7 मैं लिखता हूँ ठीक है registration number already आप देख सकते हैं सेबल लिखा हूँ है मैंने यहाँ टू भी लिख सकते हैं जो आपने लिखा है उसकी repetition आप नहीं कर सकते हैं तो यहाँ टू लिख दिया हमने अब जैसे ही यहाँ जाएंगे तो यहाँ तो आ गया यह अब जैसे माल लिजे कि इसकी registration fees है 4000 रुपए यहाँ 4000 मेंने डाला और जैसे ही यहाँ पर आने की कोशिश करेंगे तो यह एक error message आएगा तो इसमें duplicate value नहीं चले इसलिए आपको यह 2 हटाना ही पड़ेगा आप कितना भी कोशिश कर लें आगे बढ़ने की आप नहीं बढ़ सकते हैं पर click करेंगे तो भी यह message आएगा तो यह है हम एक से अधिक primary की भी रख सकते हैं एक टेबादे तो उमीद करता हूं यह बात आपके समझ में आ रही होगी रखने का तरीका क्या है कैसे रखेंगे यह डिजाइन व्यूप आएंगे अब पहले इसको मैं हटा देता हूं यह यह values अमने ले रखी हैं इनको मैं हटा देता हूं हटा दिया मैंने अभी सपोच कीजिए student का role number तो primary की होना चाहिए तुनिया primary की से मैंने बना दिया अभी registration number को भी बनाना है तो कैसे करेंगे तो आपको क्या करना है control button press करना है जैसे माली यह आपको registration number को primary की बनाना है select कर लिए registration number वाला रो और आप control बटन दबा लिजिए select करने के बाद control बटन आपको तब तक नहीं छोड़ना जब तक कि आप दूसरा रोज select ना कर ले यह पहला रोज ठीक है control बटन दबाए रहिए अब यह दोनों रोज select हो गए अब primary की पर click कर लिए जैसे click किया तो यह click हो गया यहाँ पर ध्यान रखिए कि yes no duplicates होना चाहिए जैसे माली जीए इसमें अभी यह वाला column select है row select है तो यहाँ पर no duplicates होना चाहिए ठीक है अब यहाँ पर आते हैं यहाँ पर देखते हैं यहा less no duplicates तो duplicate value यह नहीं लेगा आप यहाँ से आप click करेंगे इस पर यह accept हो जाएगा और यह duplicate values नहीं लेगा तो इस तरीके से आप entry कर सकते हैं उमीद करता हूं यह बात आपके समझ में आई होगी अगर वीडियो पसंद आ है इसको share कर सकते हैं लाइक कर सकते हैं लाइक कर सकत थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो